नमस्कार दोस्तों, आपका Dhanvantari Kripa health center में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, जैसा कि आप लोग सभी जानते हैं कि ये डायबिटीज़ की बीमारी और कुछ एक और जो बीमारियाँ हैं वो इस वक्त तकरीबन हर घर में पहुँच चुकी है और किसी किसी घर में अगर सात मेंबर हैं तो पाँच तो डायबिटिक हैं ही। दोस्तों, ये बीमारी जो है वो मैं इसको थोड़ा एचआईवी का ये दूँगा रूप कि जिस तरह जो है एचआईवी वायरस जो है वो आदमी को नहीं मारता है, लेकिन जब इम्यूनिटी आदमी की डाउन हो जाती है तो आदमी को कई तरह के रोग लग जाते हैं और फिर वो आदमी को मारते हैं। डायबिटीज़ जो है डायरेक्टली आदमी को नहीं मारती है, लेकिन डायबिटीज़ से होने वाली जो प्रॉब्लमें हैं वो आदमी को फिर बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देती है, बहुत सारी से और बीमारियाँ जो हैं वो हो जाती हैं। तो आज उन्हीं में सात बीमारियों को लेकर आपके सामने प्रस्तुत हुआ हूँ और उन सात बीमारियों को आप कैसे रोकथाम उसकी कर सकते हैं या उनसे आप कैसे बच सकते हैं। डायबिटीज़ दोस्तों होना एक आजकल एक स्वाभाविक हो चुका है, लेकिन किन लोगों को डायबिटीज़ नहीं होती है ये भी मैं बताऊंगा। तो वो सात बीमारियां क्या हैं जो डायबिटीज़ की वजह से लगती हैं। तो अब दोस्तों आगे बढ़ने से पहले सभी माता भाइयों बहनों से ये निवेदन रहेगा कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, उस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले मैं एक विशेष आप सभी से प्रार्थना करना चाहता हूं कि अगर इस वीडियो को आपने लगातार नहीं देखा तो वीडियो देखा ना देखा ये बराबर हो गया, मुझे कोई दिक्कत नहीं होती दोस्तों कि आप पूरा देख रहे हैं नहीं देख रहे हैं। लेकिन अगर आप अगर 10 मिनट 15 मिनट बैठ के कोई चीज़ सीख सकते हैं या जान सकते हैं तो आपके लिए फ़ायदा है। तो दोस्तों अब ये जो बीमारियां हैं मैं इनको आप एक एक करके गिना रहा हूँ। शुगर से होने वाली दोस्तों प्रॉब्लम जो है वो सेक्स प्रॉब्लम पहली बीमारी।
दूसरी बीमारी बीपी, जिस आदमी को ब्लड डायबिटीज़ हो गई, कुछ समय के बाद उसको बीपी की समस्या भी होगी। तीसरी हार्ट अटैक, इसके भी बहुत सारे कारण हैं। पैरालाइज, पैरालाइज बीपी और शुगर जब दोनों चीज़ें बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं तो आदमी को पैरालाइज होने का फिर डर रहता है। पैरालाइज बीपी के द्वारा भी होता है, लेकिन ये मैं शुगर के अंदर बता रहा हूँ। जैसे कोई डायबिटिक पेशेंट है, अगर शुगर आपकी बढ़ जाती है, बीपी बढ़ जाता है, तो फिर पैरालाइज होने का आशंका जो है वो ज़्यादा बन जाती है। इसके बाद दोस्तों जो बीमारी आ जाती है वो होती है किडनी प्रॉब्लम, किडनी फेल। इसके बाद दोस्तों जो अगली बीमारी है वो है आपकी गैंग्रीन। गैंग्रीन आपको जैसे पैरों से शुरू होगी, जख्म हो गया, नहीं ठीक हो रहा है, आपका ब्लड सर्कुलेशन नहीं पहुंच रहा है, आपको गैंग्रीन हो जाएगी। वहाँ से आपका या जिसको डायबिटीज़ है अंग काटना पड़ जाता है। और सातवीं अंक है। बाकी छोटी मोटी तो चलो होती रहती है, लेकिन मुख्य बीमारियां हैं जो आदमी को बहुत तंग करती है, परेशान करती है, मृत्यु के मुंह तक ले जाती है। ये पांच छः जो चीज़ें मैंने बताई, बीमारियां जो बताई, ये शुगर से हो जाती है। अब दोस्तों मैं सबसे पहले जो आजकल का आयुर्वेद है दोस्तों उसके ऊपर भी बात कर रहा हूँ, लेकिन जो प्राचीन आयुर्वेद है दोस्तों वो कुछ और कहता है। और जैसा कि दोस्तों ये जो एलोपैथी वाले डॉक्टर हैं या बड़े-बड़े जो हेल्थ सेंटर हैं, वो हम छोटे मोटे वैद्यों को वो कीड़ा मकोड़ा समझते हैं कि कुछ जानते नहीं हैं। वो ये कह देते हैं कि इन्हें तो कुछ पता ही नहीं है। लेकिन दोस्तों आज एक एक परत में आपके सामने एक एक पन्ना खोल करके आपको बताऊंगा कि कौन सत्य है, कौन झूठा है और क्या ट्रीटमेंट है, क्या नहीं है। तो दोस्तों ये जो डायबिटीज़ है, ये जितने मैंने रोग बताए ये होते हैं। अब एक और चीज़ होती है दोस्तों, पहले मैं किडनी से चलूँगा क्योंकि अक्सर जो ज़्यादा दिक्कत आती है शुगर पेशेंट को वो होती है किडनी की। जब कभी किसी व्यक्ति का किडनी का फंक्शन कम हो जाता है, आपका क्रेटिनाइन पाँच से ऊपर चला जाता है, तो हॉस्पिटल में आपको ये कहा जाता है कि आपका डायलिसिस होगा।
और दोस्तों, जब आपको डायलिसिस के ऊपर डाल दिया और हर हफ्ते बाद, पंद्रह दिन बाद आपका डायलिसिस होगा, तो फिर समझ लीजिए कि आपकी को किडनी को फिर वो रोग लग गया, आपकी किडनी को कोई नहीं बचा सकता, फिर मृत्यु उस व्यक्ति के बहुत नज़दीक होती है। कोई किडनी डोनेट कर देता है तब भी उसका इतना लाभ नहीं होगा, क्योंकि वो डायबिटिक पेशेंट है। अगर उसको ट्रांसफ़र ट्रांसप्लांट भी कर देते हैं तब भी उसके चांसेस बहुत कम होते हैं। दोस्तों, एक और चीज़ आई है नोटिस में, बहुत पहले की ये वीडियो बनाना चाहता था लेकिन बना नहीं पाया। कुछ बच्चों का आ, को भी किडनी फेल की समस्या होती है, उन्हें डायबिटीज़ नहीं होती। दोस्तों, किडनी फेल जो होती है वो आपके इन्फेक्शन से भी होती है, यूटीआई इन्फेक्शन से भी हो जाती है, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन जिसको कहते हैं, उससे भी हो जाती है। और दोस्तों, आप यकीन नहीं करेंगे, जहां मैं हूं हिमाचल प्रदेश हमीरपुर में, यहाँ पास में एक बच्ची थी, तो एक हॉस्पिटल से उस बच्ची को नब्बे इंजेक्शन लगे थे, यूटीआई का इन्फेक्शन हुआ था, और वो हर साल हर छः महीने के बाद उस बच्ची को यूटीआई इन्फेक्शन होता था। और उन्होंने फिर मेरे से कंसल्ट किया, तो दोस्तों मैंने उन्हें सिर्फ एक ही दवाई रिकमेंड की, नीरी के एफ टी। ये दोस्तों एमिल कंपनी की है और इसको आप ख़रीदेंगे तो मुझे इसका कोई लाभ नहीं होगा, मैं क्योंकि एमिल कंपनी जो है वो बड़े अरबों की कंपनी है, मैं उसका मालिक नहीं हूँ ना कोई एजेंट हूँ। तो एमिल कंपनी की जो दवाई है, किसी के बच्चे, किसी को बच्चे को अगर यूटीआई इन्फेक्शन होता है, पेशाब में जलन है, पेशाब में आ, हल्का ब्लडी आ रहा है या हल्का उसमें खून आ रहा है, तो ऐसे बच्चों को किडनी को बचा लीजिए। और उसकी एकमात्र दवाई है दोस्तों नीरी के एफ टी। मैं दावे के साथ कहता हूँ दोस्तों, मैंने हज़ारों आदमियों के ऊपर इसका प्रैक्टिकल किया है, जिसका क्रिएटिनिन दो तीन चार भी पहुँच गया था, तो मैंने उसको यही दवाई जो है रेकमेंड की, जिनको बच्चों को यूटीआई इन्फेक्शन होता है। कल परसों की बात है, एक बच्ची है, बच्ची चौबीस पच्चीस साल की लड़की है, उसको पाँच छः साल पहले यूटीआई इन्फेक्शन हो गया, तो आज वो वो डायलिसिस करवा रही है हर हफ्ते। अगर यही दवाई उस बच्ची को, उस लड़की को नीरी के एफ टी उस समय लग जाती तो बिल्कुल ठीक होती और ना डायलिसिस करवाने पड़ते और वो स्वस्थ भी होती।
तो जिन बच्चों को बार बार जो है अगर यूटीआई इन्फेक्शन होता है तो मैं प्रार्थना करूंगा ऐसे अभिभावकों से कि नेरी केफ्टी दवाई जो है वो तकरीबन मेडिकल मेडिकल स्टोर से मिल जाती है। एक नीरी आती है, नीरी नहीं लेनी, नीरी केफ्टी चलेगी। नीरी केफ्टी के अंदर कासनी और पुनर्नवा, ये दो बड़े मेजर इसके अंदर ग्रेडियंट डले हैं, और भी है गोक्षुरादि वगैरह पड़ा है इसमें। तो मतलब दो दो चीज़ें हैं वो बहुत लाजवाब हैं। अब शुगर वालों को, डायबिटीज़ वालों को अगर किडनी प्रॉब्लम हो जाती है तो वो क्या लें, वो किस चीज़ का इस्तेमाल करें? अब दोस्तों जो दूसरे लोग बताते हैं मेथी दाना, करेला बीज, ये बीज वो बीज, अगर किसी को किडनी प्रॉब्लम हो जाती है तो फिर वो क्या करेला बीज खिलाएंगे उस आदमी को? ये ऑथेंटिसिटी नहीं है। ऑथेंटिसिटी दोस्तों मैं कहता हूं कि जिस व्यक्ति को भी ब्लड शुगर है वो एक लोधरा सब आता है, किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा, आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर से या किसी पंसारी की दुकान से लोधरा असब आता है। पठानी लोध होती है दोस्तों, उससे बनता है लोधरा असब। और एक नुस्खा और है ब्लड शुगर के लिए जिसके अंदर पठानी लोध पड़ी होती है, वो पाउडर फॉर्म में बनता है, तो वो किडनी को प्रोटेक्ट करता है, किडनी को, किडनी की ताकत को बनाए रखता है। और लोधरासव के अंदर एक खासियत और है कि पेट गैस और कब्ज़ को भी साथ में निकालता है। तो ये लोधरासव जो है, और कोई भी आप ट्रीटमेंट कर रहे हैं, कोई भी देसी दवाई खा रहे हैं, कोई भी अंग्रेजी दवाई खा रहे हैं, लेकिन मेरा कोई लेना देना उनसे नहीं है, लेकिन मैं आपके लिए एक आपका भाई होने के नाते या बच्चा होने के नाते मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जिस किसी को डायबिटीज़ है और जिसका एच बी वन सी आठ से ऊपर यानी कि एट प्लस हो गया, वो उसको लेना शुरू कर दीजिए, चाहे भले ही एक टाइम लेना शुरू करें। तो लोधरा सब ऐसे रोगियों के लिए बहुत अच्छा है। और दूसरी तरफ दोस्तों एक और जो चीज़ है वो होता है गिलोय से। गिलोय अस, का असली घन, जो लोग ऐसे सोचते हैं कि मैं ऐसा बोलता रहता हूँ, असली गिलोय का घन चने के दाने के बराबर और दो ग्राम पाषाण वेद का पाउडर, ये आदमी की किडनी को ताकत देता है, प्लस उस किडनी के अंदर जो भी वेस्ट मटेरियल है उसको बाहर करता है।
किडनी हमारी फेल नहीं होती है दोस्तों, किडनी का वर्किंग जो है फंक्शन है रुक जाता है। क्योंकि आपने देखा होगा कि बीपी वाले पेशेंट की भी किडनी फेल होती है, क्योंकि खून गाढ़ा हो जाता है, और डायबिटीज़ पेशेंट का भी खून गाढ़ा होता है। तो दोनों ही परिस्थितियाँ जब खून गाढ़ा होता है तो किडनी एक छन्नी का रूप है, तो वो उस छन्नी से उसको कैसे रिफाइन कर पाएगी, जो वेस्ट मटेरियल है उसको वो कैसे बाहर कर पाएगी। तो वो खून के अंदर ही जो वेस्ट मटेरियल है वो सर्कल करता रहता है। तो इस स्थिति में मैंने बताया लोध्रासव और ये जो मैंने एक आपको गिलोय घन और पाषाण वेद, ये दोनों ही बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हैं। लेकिन ये गिलोय घन और पाषाण वेद जो है दोस्तों, ये आपके डायबिटीज़ के लिए भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। अब मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि डायबिटीज़ का इलाज जो है वो है, संभव है। आप खान पान का परहेज रखें। बहुत सारे लोगों को मैंने ठीक किया है, कुछ लोग मानते हैं कि ठीक नहीं होती, तो मैं नमस्कार कर देता हूँ कि चलो भाई नहीं ठीक होती, आपकी बात मान लेते हैं। लेकिन जो लोग ये समझते हैं कि डायबिटीज़ ठीक नहीं होती है, तो कम से कम हाथ जोड़कर विनती है कि जो मैं उपाय बता रहा हूँ इनको फॉलो कर लीजिएगा, अपनी किडनियों को सेफ रख लीजिएगा। और एक और चीज़ यहाँ आती है दोस्तों, बहुत सारे लोग जो बोलते हैं कि डायबिटीज़ ठीक हो जाती है, लेकिन एक यहाँ व्यक्ति को डायबिटीज़ नहीं होती, किसको? जो फिजिकली वर्किंग ज़्यादा करता है, यानी कि फिजिकली काम ज़्यादा करता है, यानी कि उसका फिजिकल वर्क है। अगर ऐसे फिजिकली वर्किंग वाले का कहीं थोड़ा बहुत यानी कि ब्लड शुगर बढ़ भी जाता है तो उसको वो पता नहीं चलता कि मुझे डायबिटिक मैं हूँ भी या नहीं, और वो उसको कहीं भी चेकअप नहीं कराता, क्योंकि वो एक मार्जिन के ऊपर होती है और वो अपना खान पान वैसे रखता है और वो अपने आप ठीक भी हो जाता है। होती है उसको भी, लेकिन उसको पता नहीं चलेगा कि कब हो गई, कब ठीक हो गई। दोस्तों, जैसे कि बहुत सारे लोग जो है मॉर्निंग वॉक करते हैं, क्यों करते हैं? क्योंकि फिजिकली एक्टिविटीज से ये हमारे शरीर में ऑक्सीजन का लेवल जो है वो बढ़ जाता है। ऑक्सीजन जो है हमेशा जो है ब्लड शुगर को ख़त्म कर देती है। इसी करके जो सुबह मॉर्निंग वॉक करते हैं फिजिकल एक्टिविटी से वो कम होती है। ठीक होने के तरीके दोस्तों बहुत सारे हैं, लेकिन मैं इस वीडियो के माध्यम से ये मोटा मोटा तौर पर बता रहा हूँ आपको। इसके बाद दोस्तों हार्ट अटैक, हार्ट का अटैक के लिए दोस्तों खून पतला रखने के लिए जैसे कि मैंने बताया गिलोय घन, असली गिलोय घन होना चाहिए और पांच दाने काली मिर्च के।
ये आपके हार्ट को ताकत देते हैं। और हालाँकि मैंने दोस्तों यहाँ तक भी देखा है कि मैं भी पहले अर्जुन छाल को बहुत बड़ा हार्ट का टॉनिक मानता था, लेकिन नहीं, मैंने बहुत सारे लोगों को प्रयोग किया था, लेकिन जो गिलोय और काली मिर्च का प्रयोग है, इसको आप पानी से लेना हार्ट के लिए, ताकत के लिए और खून पतला करने के लिए दोस्तों बहुत अच्छी रेमेडी है। और आ, शायद आपको इस चीज़ का पता नहीं होगा, काली मिर्च जो है ये भी अकेली भी ब्लड, इसको ब्लड को पतला रखने में बहुत ज़्यादा सक्षम है। अब दोस्तों इसके बाद आता है कि गैंग्रीन। तो दोस्तों ऐसे व्यक्तियों को गैंग्रीन जो है उसका सबसे पहला जो सिम्टम है वो क्या होता है कि पैरों में जलन, पैरों में जलन जो है बहुत ज़्यादा होगी, पैर जो है काले पड़ना शुरू हो जाते हैं। तो हमेशा जो है दोस्तों ब्लड सर्कुलेशन जो है, यानी कि हार्ट जो है जब पंप करता है या खून आपका गाढ़ा हो गया है तो वो आपका खून का सर्कुलेशन जो है वो प्रॉपर पूरा पैरों तक नहीं जाता है। और जब वो पूरा नहीं जाता है और जहाँ थोड़ा सा फिर जख्म हो जाता है वो ठीक नहीं होता है। कई बार यही जख्म जो है वो ना ठीक होने के कारण फिर व्यक्ति की उंगलियाँ कट जाती हैं, रोगी की उंगलियाँ कट जाती हैं, पैर कट जाते हैं, टांगें कट जाती हैं। तो इस स्थिति से निपटने के लिए दोस्तों आप दो चीज़ों का ध्यान रखिएगा। गिलोय घन के अंदर चिरायते का मिश्रण, चिरायता होता है, ये नेपाली चिरायता जो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होता है, तो उसका मिश्रण करके, क्योंकि चिरायता जो है दोस्तों खून को साफ करता है और ब्लड शुगर को भी कंट्रोल करता है, जख्मों को ठीक करने की भी इसमें क्षमता है, और गिलोय घन जो है वो तो है ही है, लेकिन चिरायता है दोस्तों खून को साफ करने में और बुखार को ठीक करने में ये दोनों ही बहुत इफेक्टिव चीज़ें हैं। तो जब आपका ब्लड सर्कुलेशन जो है दोस्तों ठीक रहेगा तो नेचुरली आप गैंग्रीन से भी बचेंगे। और एक और जो सबसे उपाय है दोस्तों बड़ा, कि आज से लगभग सात आठ साल पहले भी मैं कहता हूँ कि नाभि का कनेक्शन जो है वो उस ब्लड शुगर बैलेंस का है। ये आज की डेट में नहीं कह रहा हूँ कि जैसे बहुत सारे आजकल मार्केट में तेल आ चुके हैं, ये लगा लो वो लगा लो, लेकिन दोस्तों ये तो हमारे प्राचीन जो बुज़ुर्ग थे, हमारे पहले के बुज़ुर्ग थे, दादा दादी या उससे पहले के, वो भी घी तेल का नाभि के ऊपर इस्तेमाल करते थे। लेकिन डायबिटीज़ वाले पेशेंट जो है नाभि के ऊपर रात को घी का इस्तेमाल करें, आपका ब्लड सर्कुलेशन भी बढ़िया रहेगा। अब दोस्तों गिलोय के अंदर एक बहुत ही खास बात होती है, ध्यान से सुनिएगा। मैंने शुरू में कह दिया था कि वीडियो लंबा जाएगा। अब ये देख सकते हैं गिलोय है, ये ये गिलोय है।
इसके तीन दवाइयाँ बनती हैं इससे, यानी कि तीन इससे चीज़ें निकाली जाती हैं, गिलोय घन, गिलोय सत और गिलोय का पाउडर। लेकिन बहुत सारे लोगों को पता नहीं है कि गिलोय का पाउडर जो है वो कैसे तैयार किया जाता है। अब ये जो बाहर का छिलका होता है, हरा छिलका, ये हरे वाला छिलका जो है दोस्तों, ना ये घन में आता है ना सत में आता है, ध्यान से सुनिएगा। और अगर इसको आप डायरेक्टली पीस देते हैं, जैसे टमाटर का छिलका जो होता है वो गलता नहीं है, फेंक देते हैं फिर भी सड़ता नहीं है। इसका छिलका आप दस साल भी रखें तब भी इसका छिलका सड़ेगा नहीं, जल जाएगा लेकिन सड़ेगा नहीं। तो ये जो इसका पाउडर जो बनता है दोस्तों, तो ये आप गिलोय देख रहे हैं, इसके अंदर लकड़ी है और इसके लकड़ी के ऊपर इसके गिलोय का गुद्दा होता है। तो इस जैसे ये छिलका है, ये अपना लकड़ी है इसके अंदर, और इसके अंदर कोई इसका छिलका नहीं है। इसके अंदर छोटे-छोटे जैसे रोए हैं, यानी कि गुद्दा है। हालांकि ये थोड़ी बारीक कम मतलब मोटी नहीं है। अगर इतनी मोटी हो तो उसके अंदर आपको जो है बड़ा अच्छा मिल जाएगा। तो अगर फिर आप इसका पाउडर करते हैं तो दोस्तों ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। दूसरे मार्केट से लेने वाले जो पाउडर हैं, घन हैं या सत हैं, अब इसकी मैं अगर प्रति खोलूं तो आप बोलेंगे कि बकवास करता है, लेकिन जो सच्चाई है वो ये है। अगर आपको ये घन या सत या पाउडर करना है, इजी आपके लिए पाउडर हो जाएगा। इसकी ऐसी लकड़ी और इसके ऊपर जो गुद्दा चिपका होता है उसको आप धूप में सुखाइए और इसका पाउडर कर लीजिए। तो दोस्तों ये जो गिलोय है आँखों के लिए बहुत अच्छी है। इवन दोस्तों जो अगर इसका पानी में जैसे बॉयल कर देते हैं और उसकी स्टीम जो है अगर आपकी आंखों को लग जाती है और स्टीम लेते हैं, यानी कि भाप जो है, जो उसका धुआं उठेगा, ऐसा नहीं, ऐसे नहीं करना नज़दीक से, अपने आप ही लग जाएगा। आप नीचे किसी पात्र में, कढ़ाई में, पतीले में उसकी स्टीम जो है वो आपके आंखों तक लग जाए, आपको आंखों में जलन होगी। नज़रों के लिए दोस्तों बहुत अच्छी है और इम्यूनिटी के लिए भी बहुत अच्छी है। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। तो मैं चाहूँगा कि जो आपने मैंने बताया अगर आप कर सकते हैं तो आपको फ़ायदा होगा। दोस्तों हम तो सर्वसाधारण आदमी हैं और जो हमसे ट्रीटमेंट लेता है उसको दे देते हैं, लेकिन कम से कम अपने ही लिए कर लेना जो मैंने इस वीडियो के अंदर बताया। हाँ, एक चीज़ रह गई है इसके अंदर लास्ट में दोस्तों, जो भी डायबिटिक पेशेंट है ध्यान से सुनिएगा। बहुत सारे आजकल कैसे कैसे आटे चले हैं, लेकिन जो और हाँ उनकी कॉस्टली भी कीमत भी ज़्यादा कॉस्टली है, लेकिन वो भी इफ़ेक्टिव नहीं है इतना। वो इसकी वजह ये है दोस्तों कि जौ और गेहूँ कम से कम उस आटे के अंदर छः महीने पुरानी होनी चाहिए। अगर छः महीने या एक साल आपकी, आपको पुरानी गेहूँ मिल जाती है, आपको किसी मल्टी ग्रेन आटे की या उसकी ज़रूरत नहीं है, वो खुद ही एक मल्टी ग्रेन आटा बन जाता है। अगर आपके पास छः महीने एक साल गेहूँ पड़ी हो, उसको चक्की में पिसवा करके और चौकरी उसको खाएं, आपको किसी भी दूसरे आटे खाने की ज़रूरत नहीं है। तो कभी भी आपने गेहूं या जौ का आटा पिसवाना है तो वो पुराना हो। तो दोस्तों मैं चाहूँगा कि इस वीडियो को बेशक लंबा हो गया, मैं चाहता हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको शेयर करें, लाइक करें और हमारे इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, और जो लोग बोर हो चुके हैं उनसे मैं क्षमा चाहता हूँ। नमस्कार।